लाल लाल टमाटोरों का स्वीट अंसार और टैंगी टेस्ट वाला हर दिल की चांद केचप पहली बात तो भई जिसका नाम ही टमाटो केचप है उसे बनाने के लिए टमाटो तो चाहिए ही जिनके बीज और स्किन निकाल के उनका कॉंसेंट्रेट बनाया जाता है इस फैक्टरी में ये प्रीमेड पेस्ट के फॉर्म में आता है इस बड़े कंटेनर में टमाटो पेस्ट ही रखा हुआ है अब ये भाई साब इसे ब्लेंडिंग मशीन में ट्रांस्वर करने की तयारी कर रहे है ब्लेंडिंग मशीन में नीचे से शुगर सिरप फीड किया जाता है और टोमाटो पेस्ट उपर से डालते हैं ब्लेंडर घूंगता है और सिरप और पेस्ट की मिक्सिंग शुरू हो जाती है निक्सिंग के दौरान टोमाटो केचप का टेस्ट बढ़ाने वाले स्पाइसे जैसे अनियन और गार्लिक पाउडर भी आड़ किये जाते हैं ब्लेंडिंग मशीन से केचप पास्चिराइजर में करीब 100 डिगरी पर 30 सेकंड के लिए कुख होने जाता है इस मशीन की हीटिंग की मदद से हामफुल बैक्टीरिया खतम करके केचप को खाने लायक बनाया जाता है हीटिंग प्रोसेस की वज़े से केचप थिक हो जाता है और अब ये टेस्टी केचप तयार है यहीं से टैंगी टोमेटो केचप जाता है पैकेजिंग के लिए पर उससे पहले होता है केचप का सैंपल टेस्ट इस कलर टेस्टर पर केचप का सैंपल एक क्लियर ग्लास पे रखा जाता है ये टेस्टिंग मशीन केचप की ब्राइटनेस, येलोनेस और रेडनेस का ग्राफिकल रेप्रेसेंटेशन करती है ग्राफ में रिक्वाइड लेवल्स के हिसाब से कलर पैटर्न अगर बनता है तो समझे बैच ओके है और पैकेजिंग के लिए एक दम रेडी है पैकेजिंग की शुरुवात होती है ग्लास बॉटल लाइन में जहां बॉटल की क्लीनिंग होती है फिर स्टीम से बॉटल्स को फिलिंग से पहले प्री हीट करते हैं हॉट वॉटर वश के बाद केचप भरा जाता है इस मशीन में बॉटल्स पर कैप लगते हैं अब कैप लगी हुई बॉटल आगे टनल कूलिंग के लिए बढ़ती है ये कूलिंग कम से कम एक घंटे के लिए की जाती है कैचप अब तयार है आप सब के पास पहुचने के लिए बटाइक पत्रवका से के लिए काप फ़से का एक राद के बार मुचने की ज Manuel कि खरश सकू्रा प्हायत्य को लिए्या करिखए थिए झाल झाल